असलामुलेकुम, मैं नाइम इस मौम्मल मौसें रजा, Salesforce Playground चैनल में खुश्राम दीद। आज के लेक्चर में हम Salesforce के एक और मड्यूल के बारे में डिसकस करेंगे। जिसका नाव है Accounts & Contacts Lightning for Lightning Experience Salesforce के इस यूनिट में हम बेसिकली तो यूनिट को कवर करेंगे। फर्स्ट यूनिट गेट स्टार्ट विद अकाउंट एंड कॉंटक्ट्स, सैंकर अंडेस्टैंड अकाउंट एंड कॉंटक्ट्स रिलेशनशीव। अपने टापिक पर आने से पहले आप हमारे चैनल Salesforce Playground को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सकेंगे। अपने तो लेट स्टार्ट आपक्स अपने पर चुका है और इस यूनित में बेसिकलिए इन चीजहों को कवर करेंगे कि अकाउंट्स क्या होते हैं, कॉंटेक्ट्स क्या होते हैं और परसेंट अकाउंट क्या होता है इस का मैं जस्ट आपको हिंड दोंगा और उसके बाद काईदा हम अपना प्रैक्टिकल काम शुरू करेंगे और बागी डिटेल आप खुद भी यह सारी यांसे रेड़ कर सकते हैं अकाउंट्स एंड कॉंटेक्ट्स In Salesforce, you store information about your customer using accounts and contacts Salesforce में आप अपने कस्टमर की information को accounts और contacts को use करते हुए store कर सकते हैं Accounts are companies that you are doing business with Accounts जो होते हैं वो basically companies होती हैं जिनके साथ आप अपना business कर सकते हैं या business करना चाहते हैं या business कर रहे हैं And contacts are the people who work for them Contacts वो लोग होते हैं जो इसमें काम कर रहे हैं या यान के Salesforce पे किसी भी कस्टमर का data या information को store करने के लिए हमें accounts और contacts की ज़रुरी परती हैं इसी तरह आप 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 से परसंड अकांट क्याथ है परसंड अकांट If you are doing business with a single person अगर आप किसी एक सिंगल पर्सन के साथ करना चाहते हैं या करें like a solo contractor or individual consumer you use a special account type called a person account यानि कि आप अगर किसी एक सिंगल पर्सन के साथ अपना करना चाहते हैं तो उसके लिए आप एक special account इस्तमाल करना होता है जिसे कहते हैं person account परसन अकाउंट बिल्गूल बिजनेस अकाउंट की तरह होता है लेकिन परसन अकाउंट का मकसद सिर्फ किसी फर्द के बारे में मालूमात या उसके डाटा को रिकार्ड करना ही होता है यानि कि वो ज़स्ट किसी एक पर्द की मौलूमात को रिकार्ड करता है So guys, आपको basic concept का पता चल चुका कि accounts, contacts and person account होते क्या हैं बाकि आप खुद ही यह सारे इसके मतलब पढ़ सकते हैं अब हम अपने अगले जो topic है अगल है अब याब हम इसके practical काम की तरफ चलते हैं इसका practical काम करते हैं तो इसके लिए हमें salesforce का playground को open करना पड़ेगा तो हम अपना salesforce का playground को open करते हैं यह हमरे पास salesforce का playground open हो चुका है जिस पे हमें बकरदद practical working करना है तो बिल्कुल step by step जिस तरह यहां पर किया हुए उसी तरह हम इसको step by step करेंगे सबसे पहले हम यहां पर apple launcher क्लिक करते हैं और यहां पर हम करेंगे accounts यह नीचे accounts accounts पर click करेंगे account पर click करने के बाद हम third step करेंगे यहां पर click new पर करेंगे हमारे पास एक farm open हो चुका है यह वाला यह open हो चुका है और इसके अंदर हम यह सारी detail इंटर करें जो step for में किवे account name हो गया phone हो गया account number हो गया account site हो गया type यह सारी चीज़ हम इसमें इंटर करेंगे इससे पर देख अगांट नेम हो यहां पर हम अगांट नेम को लिखें को पी पेस्ट उसके बाद phone यहां से copy किया phone वाले box में पेस्ट कर देए उसके पाद account number 117 account number यहां पर पेस्ट कर देए उसके बाद account site single location account site यहां पर उसके बाद है इसके टाइप customer date टाइप क्या है यहां से हम उसके बाद हम इस्ट्री को स्लेक्ट करेंगे इस्ट्री इस्ट्री स्लेक्ट होगे उसके बाद हम है इंट्रोल से हैं और यहां पर पेस्ट करते हैं पर क्लिक्से शीके बटन पर क्लिक करते हैं алась was created हेमारे पास एक통 create हो चुकत है हुआ हम अब हम एकांट क्लिफ करेंगे हम यहां पर हम यह यहां पर एकांट नेम रखा हुआ था वह हमारे पास अकांग बन चुक देटेल खेआ है तो यहां क्लेप करेंगे एक तो यह हमारी सारी डिटेल आचऊ की जो हम ने इस handic nerve कुम करना को हम अगर मुबाइल में श्ट्र चाहते हैं मुबाइल में इसत्माल करना चाहते हैं तो मुबाइल में जाके जो हमने यह टेबल बनाया हुआ केट कलोड़ी का उसको सर्च करेंगे तो मुबायल पर कुछ इस तरह हमें शो हो गाए यही वाला टेबल जो हम अभी अकॉंट जो हम यहां पर बना चुक है यह मुबायल में हमें इस तरह शो हो का कुछ अब इसका नेक्स्ट टेप कॉंटेक्ट का टेबल बनाते हैं जिस तरह अकॉंट का बना है इसके लिए हम कॉंटेक्स पर जाएंगे उस पर क्लिक करेंगे क क्लिक करेंगे के बाद विलखले से में उसी तरह नियू पर क्लिक करेंगे कि यहां पे हमें अकॉं इसकी तरह ऐक यहां पर हमें एक पिज टाइटल का है सेर्स मेनेजर फॉर्म यहां पे हमने फॉर्म को पेस्ट किया उसके बाद इमेल कंट्रॉल से यहां पे हम इमेल पेस्ट कर दो उसके बाद इमेल पेस्ट करने बाद सेल कर देने सेल के बटन पे क्लिक कर देने यहां के इमेल यू आप इंटर्ड इंवालट फॉर्माट इमेल का को इस्व है यहां है हमारा कॉंटक्ट का भी एक अकाउंट माइच चाहरा है यह हमारे परस कॉंटक्ट का अकाउंट यहां टेबल बाद चुक रहा है बिल पूल इसी तरह सेम हम एक और कॉंटक्ट का टेबल बनाएंगे तो उसी तरह हम कॉंटक्ट पे पे क्लिक किया बिल्कुल सेम उसी तरह का एक फार्म अपन हो जाएंगे और इसके अंदर और फस्टनें कंट्रोल से फस्टनें पेस्ट कर दिया लास्टनें कंट्रोल और टाइटल अबिल्क एमेल क्लिक से बटन शोवास ये हमारा सेम अंगला भी अंगली चुम्लिट हो आए अब हम अपने डिये टास्क को कम्प्लीट करते हैं वगाई यह हमारे पास टास्क है जिसमें हमने एक क्रियेटे कॉंटक्ट करना है अकॉंट हम अल्रेडी पहले बना चुक है अब इसके लिए अपने और से लिए और से लिए के लिए और यहां पर हमांके सबसे पहले अपने के बाद हम नियो के बटन पर क्लिक करेंगे तो हमरे पास यह एक फार्म ओपन हो जाए गया जिसके अंदर हम यह जो नेम और टाइटल पूरी डिटेल को इंटर करेंगे यहां पर फर्स्ट नाम हमारे पास है एलन और से अगड़ नाम जॉन्सन यहां पर हम जो अकॉंट नेम है जो हम अल्रेडी उपर बना चुक है उसको केट क्लोड को इंटर करेंगे अब उसके बाद हम टाइटल जो के अगड़े में टाइटल के बॉकस पेस्ट करेंगे इंटर करेंगी और उसके बाद हम सेट के बटन पर क्लिक करते हैं। यह नार पास कॉंटक्ट्थ क्रिएट हो चुका गया अब हम चैक चैलेंज प्रिक्लिक करते हैं थोड़ा सा टाइम ले रहा है हमारा दिया ग्याटा है और हमें पांसो प्वाइंट्स मिल चुके हैं पूरे